इम जीम यहहं ग्राउंड जो है किः गरमेंट का ग्राउंड है और यहां पर आप देख सकते हो यह यह लाइन से जो पार्थ गाडिया है यह कोई रेसिरंग की गाडिया नहीं है यह बाइंग वालों की गाडिया है तो आप मैझ autor कर सकते हो यह जो है यह पूरा लिंक रोड है ilan हैम पर यह स्वश्य आर्य पेह प्रॉब यह फूरा देख सकते हो कितनी गाडियाँ प्रॉड है यह पे और यह पूरा में में वोड पर पार पर्कनर के रखा है तू अगर बॉस्टे सकते हूं इस पार्ण में तो अजय किए आप encompass बनना चाहिए अगर बाइंग सेलिंग का बिजनेस है तो आपका खुद का पार्किंग होना चाहिए ना कि गवर्मेंट का पार्किंग का कॉस्स अगर आप फ्लैट में खरीदने जाते हो तो पास से 7 लाग रुप है दोस्तों यहां पर भी कंस्ट्रक्शन चल रहा है आपको भी का में तिकाँगा यह शब सीशन चल रहा है यहां पर कुंवाई में ऐसा कोई एक में रोड नहीं है जहां पर कंस्ट्रक्शन का माम नहीं चल रहा है कोई एक भी आसनियें सो डोस्तों वैसे तकलिप में धेया ह div Tammy रवी चंदार आना दोस्तों लोग देखने वाले ब्रहन मुंबई महानगर पाली का जो बीम सी है उन्होंने एक नया लॉल आया है मुंबई में पार्किंग फाइन्स के रेट जो है दोस्तों इन्होंने बढ़ा दिये 5000 से लेके 23500 कर दिये क्या पूरी चीजे इस वीडियो मे मत कीजिए अगर आप बिजनेस चलाते और आपके शॉप के सामने कर नो पार्किंगा बोट रख दे कोई तो क्या आप बिजनेस कर पाऊंगे कोई आपके शॉप में कोई कार पाक करके आ पाएगा सो सब चीजों का ध्यान में यह होलिस्टिक रिव्यू करना चाहिए गवर पाइन-पार्क की है और आज की तरहिक मुझा काफी अपस लीए अप सब्सकूरा अप कर सकते हो सो उसके लिए क्या करना है रभाए इंफर स्ट्रूट्ट्रिक्टर डेवलप करना इंफर स्ट्रेवलप करने स्टार करने के लिए पहले पाकिंग्स बनाना जरूरी होता है फाइन लगा के इसौल नहीं होगा इशू पहले उतनी पार्किंग होनी चाहिए कि गाड़िया है 30 लाक मुंबे में क्या बीमसी के पास में 30 लाक परकिंग है क्या नहीं है ना या 50 परसिंट भी पार्किंग है क्या यह विडियो बनाने का जो में परपर्स है वह यही है कि नहीं थे उनके दिमाख में इक होता है कि बच्चों को लेकैं हों दोस्तों मेरा यह मानना है कि जो पार्किंग हे पार्किंग के फाइंग वो रहने चाहिए लेकिन उसका दोलि मिस होना चाहिए एक अब कोई भी इनسان अगर वह आफोड नहीं कर पा रहा है अगर वह फाइन नहीं भर पा रहा है तो कहीं ने कहीं वह पैसे कमाने के लिए गलत रास्ते अपनाएगा और उससे क्राइम रेट भी बढ़ सकता है और काफी गरिब लोग है जो ड्राइवर्स है जो बारा तेरा पंदरा अजर रुपए में काम क पर कर दिया है तो वहां परिखोते में आपको गाड़ी निकाल नहीं होती में अगर तो पर ऐफान्टी के पांड का पनल्यव लगाता है की मीनिमण अर निंग पर डे का वह है 6 pound per hour है तो अगर 8 गंटे काम करता है तो 40 pound 4,000 दिन के कमाता है उसमें से 5,000 वो penalty में भर सकता है लेकिन मुंबई में दोस्तों जो minimum earning है minimum wages है वो 9-10,000 रुपए है अगर 300 रुपए दिन का वो कमा रहा है और उसकी fine अगर 25,000 होगी तो यह कही न कई imbalance है वो पे नहीं कर पाएगा उससे crime rate भी बढ़ सकता है यह भी चीज़े ध्यान में रखनी चाहिए government ने गवलिक प्लेसे जैसे पार्क हो गया club house हो गया वहाँ पे हमेशा जो पार्किंग है वो फ्री होनी चाहिए एक गंटे के लिए तो जैसे जो पार्किंग अटेंडन्स होते है वह वहाँ पे घूमते रहते हो एरिया में वह आपके गाड़ी का फोटो निकालते है और एक गंटे से ज्यादा आगर आपकी गाड़ी पाक होती है तो उस condition में दोस्तों वह आपको पेनल्टी लगाते है अगर आप गंटे से ज्यादा लगाते हो और दोस्तों एक मैं बताना चाहूंगा कि जो रेसिदेंशल पार्किंग होता है जो छोटी-छोटी लेंज होती है तो वहाँ पे बीमसी ने क्या करना चाहिए वह रेसिडेंट को एक परमिट अलोकेट करना चाहिए जिसका एक पार्किंग का मंतली या यह लिए आप चार्ज कर लीजिए 500 रुपया यह लिए अगर आप चार्ज करते हो 500 रुपया उसको एक कुपन या एक बैज दे देना चाहिए जिससे वह वहां पे वही एरिया में पाक करेगा करेगा if करता है उसके अथे पर्मिट नहीं है तो आप उसे फाइन लगा सकते हो उससे क्या होगा सब्सक्रेट कर अब पहला धिन का का इशी था मैं आने आपको है इलएड किया है कि जहां पर बाइंग रब रास्ते पर गाडिया पाक कर रहे एक शॉप ले के 25 भारिया पाक कर रहे लगता है लेकिन इतनी जादा पेनल्टी आप नहीं सकते हो कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये गलत है होपुली आइधिंग काफी सोशल अक्टिविट्स भी यह चीज को लेके कोट में जाएंगे कई ना कई कोट भी ऑब्जर्व करेगा इसके उपर स्टे ऑडर भी ला सकता है दोस्तों सुजाओ के बारे में और यह चीज बताना चाहूंगा काफी ब्रीज़ बनें ब्रीज की नीचे जो जगह है वो एमटी पड़ी है कंपाउंड की हुई उसे ओपन कर देना चाहिए पार्किंग के लिए उसे पेहन पार्क में यूज कर सकते हो सुलूशन की बात करते हैं सुलूशन के बात में मैं बोलना चाहूंगा कि गवर्मेंट ने जो टोइंग वैंस है उसे चाहिए सो कही पर भी आपको लग रहा है नो पाकिंग में गाड़ी करिए उसे सीधा टो कर लिजे उसे फाइन चार्ज कीजिए जो मिनिमम फाइन हजार देड़ हजार का जो है वो जो अभी भी है या फिर जो ज्यादा फ्रिक्वेंटली लॉब रेक कर रहा है उसकी लिए कोई एक सकती से कानून बनाना चाहिए कि आप दो तीन बार ठीक है तीन बार आपका जो गाड़ी है गलत जगा पाकता फोल टाइम आपको 5000 पेनल्टी लगेगा फिर उसको बढ़ाते रही है लेकिन डेवन से गरीब आदमी को क्यों ऐसा यह कर रहे है तो यह सुजाओ में उसके आसपास में जो गवर्मेंट ने है ना फ्री पार्किंग रखना चाहिए और वो एक गंटे के लिए रखना चाहिए तो काफी टाइम आपको दिखेगा कि जो अन्नेसेसरी गाड़िया दिन दिन बर वहां पे खड़ी रहती है और जो लोग आते हैं पार्क में उनको करने के लिए जगह नहीं मिलती हो कई भी पार्क करके फिर पार्क में जाते हैं तो वह अवड करने के लिए कुछ एक लाव बनना चाहिए तो पार्किंग अटेंडन्स रखने चाहिए ज्यादा उस चीज को मॉनिटर करने के लिए और दोस्तों रास्ते की जो हलत है उस तो काफी दिक्कत हो रही है और नॉर्मल सिटीजन को ट्राइवलिंग टाइम है वो बढ़ गया है जो फ्रस्टेशन लेवल है वो बढ़ गया है आप अगर रास्ते में जाते हो जहां पर ट्राफिक जाम है आप देखते हो कि हर कोई एकमेक से जगट रहा है कोई खुद की यह जगा पर पाक कर रहा है आर्किंग का फाइंस करने के पहले दोस्तों जो एंक्रौंच मेंन्ट काफी जो बीजनेसे रोड पे चल रहे है उसे कई-नकई बण-करना जाए क्योंकि उसके वजह से भी ट्राफिक जादा हो रहा है क्योंकि वह लोग रास्ते पर बिजनेस कर रहें लोग रास्ते पे चल रहे हैं गाडियों को चलने के लिए जगा नहीं है तो यह सब चीजों के उपर भी ध्यान देना ज़रुरी होता है तो दोस्तों यह सुजाव आपको पसंद आए होंगे और आपके कोई भी एक सुजाव है जो लगता है आपको कि एफेक्टिव र Rider, please wear helmet, driver, please wear seat belt, keep the road clean, keep the road safe, keep the city clean. Thank you